Praise Lord दोस्तों, आप सभी को प्रभु यीशु मसीह के नाम से मैं बधाई देता हूं और आप सभी को आज एक बहुत ही मुख्य स्थान में दिखाने वाला हूं। आपने हमारा एक वीडियो देखा होगा कि ईसाइयत भारत में कैसा आया, क्रिश्चियनिटी भारत में कैसा आया। हाँ दोस्तों, उस वीडियो में हमने बताया था कि प्रेरित थॉमस जो यीशु के 12 चेलों में से एक थे, उन्होंने भारत में क्रिश्चियनिटी को लेकर आया और आज उसी जगह पे मौजूद हूँ जो है संथोम बसीलिका। आप देख सकते हैं ये वो जगह है जहाँ पर प्रेरित थॉमस जो यीशु मसीह के 12 चेलों में से एक थे, वो भारत में आकर ईसाइयत यानी क्रिश्चियनिटी को फैलाए थे। इस चर्च के बारे में जहाँ पर Saint Thomas, प्रेरित थॉमस का कब्र है, वो हम देखेंगे, अंदर जाके देखेंगे और अंदर का नज़ारा कैसा है वो हमको देखने मिलेगा। तो ये बाहर का एरिया है, आप देख सकते हैं एंट्रेंस है, और ये है चर्च का बिल्डिंग। आप देख सकते हैं चर्च का बिल्डिंग। ये चर्च का बिल्डिंग है, बहुत ही सुंदर बनाया हुआ है और इसकी सुंदरता को और हम अंदर जाके देखेंगे। चलिए हम अंदर चलते हैं और देखते हैं कि ये संथोम बसीलिका, ये चर्च क्या है और कैसा दिखता है। चलिए हम अंदर चलते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम देखते हैं ये संथोम बसीलिका अंदर से कैसा दिखता है। तो दोस्तों, ये वो श्राइन है जहाँ पर आपको जो हमने पिछले वीडियो में बताया था संथोम बसीलिका के बारे में, और इस जगह के बारे में बहुत ही मुख्य बातें हमने पिछले वीडियो में बताया था और इसके बारे में गहराई से हम जानेंगे। लेकिन उसके पहले मैं आपको यहाँ का पूरा एक झलक दिखाना चाहता हूँ। और देखिए ये उसका इंटीरियर, आपने वो एडिटेड वीडियो देखा था लेकिन अभी रियल वीडियो आप देख सकते हैं कि कैसा दिख रहा है। चलिए हम आगे देखते हैं। यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे लोग आके प्रार्थना करते हैं और ये जगह एक ऐतिहासिक जगह होने के कारण यहाँ पर बहुत सारे विजिटर्स भी आते हैं ताकि ये जगह को वो देखें और क्रिश्चियनिटी भारत में कैसा आया उसका शुरुआत को भी वो जान सकते हैं। तो दोस्तों ये जो है मेन पुलपिट है जहाँ पर प्रार्थना होती है, जहाँ पर मास होता है। प्रीस्ट जो है मास के समय में वो प्रार्थना वगैरह चलाते हैं। बहुत ही अच्छा बनाया हुआ है और यहाँ पर जितने भी मूर्तियाँ लगी हुई हैं, मेरे दर्शकों को मैं बताना चाहूँगा कि क्या ये मूर्ति की पूजा होती है? जी बिल्कुल नहीं, ये एक ऐतिहासिक जगह होने के कारण इसको अच्छे से सजा कर दिखाने के लिए रखा गया है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा नज़ारा है यहाँ पर।
But this one is, we cannot go inside, right?
You can, there's an entrance behind the church.
How? I gotta go out?
I think so, yes.
Who is Saint Thomas?
Saint Thomas, you know who is Jesus. Jesus had 12 disciples. So one of the disciples, Thomas. So दोस्तों, ये चर्च के बारे में मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा। आपने पिछले वीडियो में सुना ही होगा। जब भी हम भारत के क्रिश्चियनिटी के बारे में बात करते हैं, यीशु मसीह के 12 चेलों में से एक Saint Thomas, वो यरूशलेम से भारत आए थे कोक्कमंगलम में, और वहाँ पर उन्होंने लगभग 10 साल तक प्रभु यीशु मसीह का सेवा किया। और उस 10 साल के सेवा के बाद वो यहाँ पर आए मायलापुर में उनका सेवा करने के लिए। लेकिन उनका प्रचार बढ़ने के साथ साथ लोगों का विरोध भी हुआ। और ये वाजिब है, जब भी हम ईसाइयत का प्रचार करते हैं, जब भी हम मसीह का प्रचार करते हैं तो लोग विरोध करते हैं। और भारत एक ऐसा स्थान है जहाँ पर मसीह को कोई जानते नहीं थे, उनका धर्म अलग था, उनका विश्वास अलग था। तो बहुत सारे लोगों ने यीशु मसीह को स्वीकार तो किया, लेकिन कुछ लोगों ने मसीह का विरोध किया, जैसा हमेशा करते हैं। और उस विरोध में कुछ लोगों ने ठान लिया था कि किसी भी हालत में हम Saint Thomas को मार देंगे। और फाइनली 70-72 AD में जो है Saint Thomas को उन्होंने कत्ल कर दिया। और कत्ल करने के बाद उनके लिटिल माउंट में उनका कत्ल हुआ था। और कत्ल करने के बाद उनका जो डेड बॉडी है, उनका जो शव है, वो यहाँ पर रखा गया है, जो कि हम थोड़े समय में जाके देखेंगे। एक नीचे एक चैपल है जहाँ पर उनका शव रखा है, वो कब्र है, वो कब्र को हम देखेंगे। सो भारत में ईसाइयत को फैलाने के लिए, प्रेम वाला संदेश फैलाने के लिए यीशु मसीह के चेले में से एक ने अपने जान को गंवा दिया। और यही सुंदरता है दोस्तों, जब भी हम ईसाइयत के बारे में बात करते हैं, हम ज़बरदस्ती पैसा देकर, लोगों को धोखा देकर, लोगों को चमत्कार दिखाकर या फिर किसी को कन्वर्ट करने की कोशिश नहीं करते हैं, धर्म परिवर्तन नहीं करते, क्योंकि मन परिवर्तन वाली बात होती है। कोई व्यक्ति क्यों यरूशलेम से उतने मील दूर यहाँ पर आकर अपनी जान को देगा? क्योंकि यीशु मसीह ने कहा है कि तुम जाकर सभी जाति के लोगों को चेला बनाओ, और वही Saint Thomas ने भी किया है। और मैं आपको एनकरेज करूँगा, उत्साहित करूँगा, आप भी सुसमाचार बांटिए, क्योंकि Saint Thomas हमारे लिए एक उदाहरण है। तो हम देखेंगे आगे नीचे वाले चैपल में क्या देखने मिलता है हमको। तो दोस्तों, यहाँ पर हम जाएंगे, नीचे एक चैपल है, वहाँ पर देखेंगे। उस चैपल में प्रेरित थॉमस का जो है कब्र रखा गया है, उस चैपल को हम देखेंगे।
तो दोस्तों, जैसे नीचे आपने प्रेरित थॉमस का आपने कब्र देखा था, मैं अभी आपको दिखाना चाहूँगा कि जो भाला इस्तेमाल किया था, जो स्पीयर इस्तेमाल किया था प्रेरित थॉमस को कत्ल करने के लिए, मारने के लिए, वो यहाँ पर आपके सामने है। आप देख सकते हैं, ये वो भाला है, ये वो स्पीयर है जो इस्तेमाल किया गया था प्रेरित थॉमस को कत्ल करने के लिए, और उसको यहाँ पर रखा गया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर वो यही भाला है जिसके द्वारा प्रेरित थॉमस को कत्ल किया गया, और वो ही प्रेम है जिस प्रेम के द्वारा उन्होंने यीशु मसीह से पाया था और उस प्रेम को बांटने के लिए उन्होंने अपनी जान को गंवाया। और यही है, हम मत्ती की किताब 28वां अध्याय 19वें वचन में पढ़ते हैं, तुम जाकर सभी जाति के लोगों को चेला बनाओ। और उसी संदेश के साथ प्रेरित थॉमस भारत में आकर अपने जान को गंवाकर प्रभु यीशु मसीह का शुभ संदेश आप तक और मुझ तक पहुंचाया है। तो दोस्तों, आज आपने देखा संथोम बसीलिका, वो जगह, वो चर्च जहां पर यीशु मसीह के चेले Saint Thomas का कब्र है। और दोस्तों, ये एक ऐसा चर्च है, एक ऐसा जगह है जो दुनिया में 3 में से एक वो जगह है जहां पर प्रेरितों का कब्र है। बाकी 2 कब्र जेम्स का जो स्पेन में है और प्रेरित पतरस का जो कब्र बसलिका जो है रोम में है। तो ये ऐतिहासिक जगह को देखने के बाद अंदर जाते ही मेरे अंदर ये एहसास हुआ कि जो थॉमस ने कहा my Lord my God, आप भी उसी चाहत के साथ यीशु मसीह के उस शुभ संदेश को ले जाने के लिए जोश के साथ आगे बढ़ने के लिए मैं आपको उत्साहित करता हूँ। तो आप सभी को हम उत्साहित करते हैं। मत्ती की किताब में जो ग्रेट कमीशन है, बड़ी आज्ञा है, तुम सभी जाति के लोगों को जाकर चेला बनाओ और उनको पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो। और यीशु ने जो जो आपको सिखाया है, बाइबल में आपने सिखाया है, उन्हें भी सिखाइए। धन्यवाद। Thank you very much. Glory Apologetics के लिए आप प्रार्थना कीजिए और हमारी सेवकाई की सारी ज़रूरतों के लिए भी प्रार्थना कीजिए। प्रभु आप सभी को आशीष करे। Thank you very much. God bless you.